नमस्कार, Rojana Kitchen में आपका स्वागत है। मैं अनीता आपके लिए टोमेटो सॉस की रेसिपी लेके आई हूँ। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स नोट कीजिए। टमाटर 2 केजी, चीनी 150 ग्राम, नमक 1 टेबलस्पून, लौंग 10, इलायची 4, अदरक 1 इंच, दालचीनी हाफ इंच, लाल मिर्च 5। चलिए बनाना शुरू करते हैं। टमाटर सॉस के लिए टमाटर लाल ले लें। टमाटर को धोकर साफ कर लें, इसके पानी सुखा लें। अब टमाटर को टुकड़ों में काट लें। सभी मसालों को कूट कर रेडी कर लें। प्रेशर कुकर में सभी कटे हुए टमाटर को डाल दें। उसमें लाल मिर्च, इलायची, लौंग, दालचीनी, अदरक, नमक डालकर अच्छी तरह से चला लें। मीडियम आंच पे 6 सीटी लगा दें। इसके बाद उसे ठंडा होने छोड़ दें। जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो उसे ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। सभी को ग्राइंड कर लेंगे। अब इसे स्ट्रेनर में छान लें। सभी पल्प को निकाल लेते हैं।
एक सूखे कढ़ाई में सारे पल्प को डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे चलाते हुए सारा पानी सुखा लें। अब इसमें कश्मीरी लाल मिर्च 2 टीस्पून और चीनी डालकर मिला लेंगे। अब इसमें सोडियम बेंजोएट 1 टीस्पून और विनेगर 4 टेबलस्पून ले लेंगे। सोडियम बेंजोएट को विनेगर में डालकर मिला लेंगे। टमाटर सॉस गाढ़ा हुआ या नहीं उसे एक प्लेट में लेकर देख लें। अगर उसमें पानी नहीं गिरता है तो आपका सॉस रेडी हो गया है। देखिए, प्लेट में लेकर थिकनेस देख लेंगे और सॉस में डालकर उसे सोडियम बेंजोएट और विनेगर को डालकर मिला देंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब ठंडा हो जाए तो उसे बॉटल में भर लेंगे। आपका सॉस रेडी है, बनकर रेडी है सर्व करने के लिए। इसे 6 महीने तक रख कर यूज कर सकते हैं। कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।